Welcome to Gyan Dhara pupil teacher online study point. आप सभी का स्वागत है और हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में आ गए हैं cognition. Cognition की परिभाषा आप पीपीटी पे देख सकते हैं और मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि cognition का सिंपल सा मीनिंग होता है नॉलेज, संज्ञान। हमें किसी भी चीज़ के बारे में जो भी नॉलेज हमारे माइंड में होती है that is cognition. हम जो कुछ भी सीखते हैं क्लास में, बाहर अपने एनवायरनमेंट से, कुछ भी जिस चीज़ की हमें नॉलेज हो जाती है, हम कहते हैं कि हम cognition लेवल पर रहते हैं। बच्चे का cognition डेवलपमेंट धीरे-धीरे होता है। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बोला था, एक शब्द सीखता है, रोना सीखता है, फिर कुकू पापा बोलता है और फिर उससे वो दो शब्दों को बोलता है, खाना ला, पानी पा, पानी ला, और इस तरह से फिर वो वाक्य और इस तरह से वो संपूर्ण भाषा सीख जाता है। तो क्या है कि जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो क्या करता है, हमारे जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उसके आधार पर हमें सिखाता है। तो आ, सिर्फ यहाँ पर हम संज्ञान लेते हैं चीज़ों का, तो संज्ञानात्मक जो रोल होता है वो संज्ञानात्मक विकास जो होता है वही बच्चे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट इंग्लिश वोकैबुलरी में होती है। तो वो बच्चा अपनी नॉलेज से जो कुछ भी सीखेगा वो उसका cognition होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि cognition की क्या टर्मिनोलॉजी को डिफर कर, रिफर करता है, तो यहाँ पे आप देखिए जो स्टोरेज है, जो इनपुट है, the information, जो इंफॉर्मेशन हमारे माइंड में रहती है उसकी अकॉर्डिंग ही हमारा बिहेवियर वर्क करता है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि जैसे अगर हमने पानी में एक बार हाथ डाला और वो हम गर्म होगा तो हम तुरंत हाथ बाहर खींचेंगे, तो जैसी इंफॉर्मेशन हमारे हाथ हमारे ब्रेन में रिकॉर्ड हो गई तो नेक्स्ट टाइम जैसे ही हमने पानी में हाथ डाला वैसे ही हमारा बिहेवियर ये होगा कि हम फटाफट हाथ बाहर निकालें ताकि वो जले नहीं। तो इस तरीके से cognition हमारी लर्निंग में रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है और अभी वो आप आगे सीखेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कि एग्जाम्पल लेते हैं। एक छोटा सा बच्चा है, आपने देखा होगा बच्चे कई बार रिपीटेड एक्शंस करते हैं, बार बार चीज़ों को गिराना। एक बार आपने बच्चे ने पेन गिराया, आपने उसको उठाकर दे दिया तो वो फिर से आप दोबारा पेन गिराना शुरू करता है, फिर आप उसे उठाकर देते हैं और वो रिपीटेड एक्शंस करता है। वो ऐसा इसलिए कर रहा होता है क्योंकि अभी उसका ब्रेन कॉग्निटिव लेवल पे डेवलप हो रहा होता है, तो वो अपने माइंड में छोटे स्कीमास फॉर्म करते हैं, मैप्स फॉर्म करते हैं कि रिपीट, और उसको बार बार रिपीट इसलिए करते हैं ताकि वो अपने माइंड में इस चीज़ को कंफर्म कर ले कि हाँ अगर मैं अपना पेन गिराऊंगा तो वो कोई ना कोई मुझे उठाकर वापस देगा या वो खुद ही मुझे उठा लेना है। इस तरीके से वो अपने आप को रिफाइन करते हैं। तो this is cognition that is done by repeating itself for refining a certain behaviour. अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे और देखते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड बोलती है, बताती है इसके बारे में what are the four basic units of cognition. तो cognition की चार मुख्य यूनिट्स क्या हैं? सबसे पहली यूनिट है स्कीमास। स्कीमास जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल में भी बताया कि बच्चे जो है वो अपने माइंड में मैप्स फॉर्म करते हैं, उन्हें एक आइडिया होता है चीज़ों का और वो उसकी आइडियोलॉजी से रख, रखते हैं कि मुझे ये, अगर मैं ये करूँगा तो ऐसा होगा, अपने माइंड में स्कीमास फॉर्म करते हैं। उसके साथ साथ कुछ सिंबल्स होते हैं, जैसे हम बच्चों को लर्निंग में सिखाते हैं ये प्लस का साइन है, ये माइनस का साइन है, और वो इस तरीके से वो काम भी करते रहते हैं। नेक्स्ट है कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट्स का मतलब होता है एक सर्टेन आइडिया जिसे हम एक वर्ड से कह देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर हम गिनते हैं किसी चीज़ को तो हम उसको शब्द दे देते हैं काउंटिंग। अगर हम गिनते हैं सारी जितनी चीज़ें इन ऑल गिनते हैं तो हम उसको एक शब्द दे देते हैं एडिशन। अगर हम किसी चीज़ को गिन के फिर उसमें से कुछ चीज़ें घटा देते हैं तो उसको हम कहते हैं सब्ट्रैक्शन। तो हम एक कॉन्सेप्ट अपने माइंड में फॉर्म करते हैं, ऐसे ही बच्चा भी कॉन्सेप्ट्स को फॉर्म करता है। और उसके बाद कुछ रूल्स होते हैं। रूल्स क्यों बनाते हैं माइंड में हम लोग, और या बच्चा ही क्यों माइंड में रूल्स बनाता है कि उसको दो कॉन्सेप्ट्स को क्लासिफाई करने के लिए या डिफ्रेंशिएट करने के लिए कुछ उसको नॉलेज चाहिए होती है, वो उस रूल्स के फॉर्म में अपने माइंड में क्लिक करता है। जैसे जब सूरज डूबेगा तभी चाँद आएगा और अंधेरा छा जाएगा, तो ये एक रूल है कि जब सूर्य डूबेगा तभी चाँद आएगा। तो इस तरह का कॉन्सेप्ट बच्चा अपने माइंड में फॉर्म करता है और वो जैसे जैसे लर्निंग करता है वैसे वैसे वो सीखता रहता है। तो ये फोर बेसिक यूनिट्स थी cognition की स्कीमाज वाली। और अब हम बात करते हैं प्रोसेस ऑफ रिकॉग्निशन। तो प्रोसेस ऑफ रिकॉग्निशन की अगर हम बात करें तो सॉरी, ये प्रोसेस ऑफ रिकॉग्निशन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे चार बेसिक स्टेप्स हैं। पहला है परसेप्शन। परसेप्शन का मतलब होता है किसी भी चीज़ को अपने सेंस ऑर्गन के थ्रू नॉलेज लेना। Interpretations of sensations is called perception. तो क्वालिटी ऑफ लर्निंग किस पे डिपेंड करती है? नेचर ऑफ परसेप्शन पे। जब बच्चा क्लास में बैठा है और वो एक्टिव है, अगर उसके सारे सेंस ऑर्गन्स एक्टिव है, वो अच्छे से सुन पा रहा है, अच्छे से देख पा रहा है, अच्छे से बोल पा रहा है, अच्छे से लिख पा रहा है, तो उसका जो क्वालिटी ऑफ लर्निंग है वो उतनी ही ज़्यादा अच्छी होगी। सेकंड आता है cognition के प्रोसेस में कंसेप्ट फॉर्मेशन। जब बच्चे को अच्छे से परसेप्शंस होते हैं, नॉलेज हो जाती है, तो उसके माइंड में कॉन्सेप्ट बनने लगते हैं। जैसे हम भी इतने टाइम में से हम लोग भी लर्निंग कर रहे होते हैं तो हमारे माइंड में भी कॉन्सेप्ट्स हैं। जैसे अगर मैं आपको एक शब्द दूं और बोलूं स्कूल, तो स्कूल से आपके माइंड में क्या आएगा? एक स्कूल आएगा, स्कूल के अंदर क्लासरूम आएगा, क्लास बेंचेस आएंगी, ब्लैक बोर्ड आएगा, टीचर आएंगी। तो वो हमारे माइंड में कॉन्सेप्ट जो है वो सेट हो जाते हैं।
तो वो जो हमने परसेप्शन लिया उससे ही हमारा कॉन्सेप्ट बन गया। इसके बाद हम जितनी भी चीज़ें अपने माइंड में कॉन्सेप्ट फॉर्म करते जाते हैं वो हमारे माइंड में मेमोरी के फॉर्म में भर जाती हैं और भरने के साथ साथ हमें याद रहती हैं। और फिर धीरे धीरे करके ये जो रीजनिंग है, ये जो चौथा लेवल है रीजनिंग का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं रीजनिंग में, ये लेवल जो है ये तब आता है हायर लेवल पे। बच्चे रीजनिंग छोटे लेवल पे नहीं कर पाते हैं, जब वो थोड़े से बड़े होते हैं, टीन एज में आते हैं, तब वो रीजनिंग करना चीज़ों की स्टार्ट करते हैं। और रीजनिंग होती क्या है? Reasoning is logical analysis of facts, events और प्रिंसिपल्स। एक तरह से प्रॉब्लम सॉल्विंग एक्टिविटीज़ का ये पार्ट होता है जो बच्चे हायर लेवल में जाकर करते हैं। अगर नेक्स्ट हम बात करें कि क्या रोल है cognition का लर्निंग में, तो ये सारे रोल्स हैं। सबसे पहला रोल है यूज़ ऑफ मेमोरी। जो भी कॉग्निटिव लर्निंग होती है वो मेमोरी का यूज़ करना सिखाती है, यानी जो चीज़ें हम नॉर्मली रिकॉग्नाइज करते हैं, देखते हैं, उनको हम लर्न करते हैं। तो अगर हमारा कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो रहा होगा तो धीरे धीरे हमारी मेमोरी भी बढ़ रही होगी। दूसरा है यूज़ ऑफ रेपिटेशन। जित कोई भी नॉलेज जो हमने बच्चे ने सीखी या हमने सीखी है अपने बिहेवियर में, तो उसको रिपीट करना पड़ता है बार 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 बार, ताकि वो हमें मेमोराइज हो जाए, जैसे हम फॉर्मूलेज को मेमोराइज करते हैं। थर्ड है यूज़ ऑफ इमेजिनेशन। तो जो cognition है वो लर्नर्स को इमेजिन करने का आ, मतलब एक तरह से बल देता है। जब क्लासरूम में टीचर्स पढ़ा रही होती हैं और उनका अच्छा कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो रहा होता है, तो परसेप्शन, कंसेप्ट फॉर्मेशन और मेमोरी और then reasoning वाला जो प्रोसेस अगर अच्छे से उनके माइंड में है तो वो बहुत अच्छे से क्लास में रिलेट करते हैं चीज़ों से और सीखते हैं। Then facilitates auditory process. Auditory process का मतलब ये है कि बच्चे को एक्टिव लर्नर बनाता है। इवन जो अच्छे लर्नर्स होते हैं वो कहा जाता है ना, अच्छी अच्छे लर्नर्स ही अच्छे लिसनर्स होते हैं और अच्छे लिसनर्स ही अच्छे लर्नर बनते हैं। तो ये जो cognition है ये क्या करता है, ये फैसिलिटेट करता है ऑडिटरी प्रोसेस को। हमारी लर्निंग को अच्छा बनाने के लिए हमें अच्छा लिसनर बनना ज़रूरी है, तो cognition हमें ऑडिटरी प्रोसेस में हेल्प करता है। इसके अलावा it promotes interaction. जितना अच्छा cognition, जितना अच्छी नॉलेज एक टीचर प्रोवाइड करता है और जितनी अच्छी नॉलेज, जितना अच्छा कॉग्निटिव डेवलपमेंट बच्चे का होता है, इन दोनों की से एक बेहतर इंटरेक्शन एक क्लासरूम में बनता है। नेक्स्ट है कॉम्प्रिहेंशन। कॉम्प्रिहेंशन का मतलब ये होता है कि बच्चे को जो भी नॉलेज अपने प्रीवियस एक्सपीरियंस से होती है वो उससे अपनी क्लासरूम में जो भी मैम उसकी या सर सिखा रहे होते हैं उसको अच्छे से कॉम्प्रिहेंड करना या कोरिलेट करना सीख जाता है, क्योंकि उसका cognition अच्छा हो चुका होता है, कॉग्निटिव लेवल अच्छा डेवलप हो चुका होता है। और कॉग्निटिव cognition का एक अच्छा रोल ये भी है कि cognition जो है it always facilitate new language learning. तो क्या होता है कि जो बच्चा होता है उसकी न्यू लैंग्वेज भी अच्छे से लर्निंग हो जाती है। तो I hope आपको cognition का मतलब समझ में आ गया होगा। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा Gyan Dhara को। Thank you.